हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। आज हम लोग Jcert class 8 का संस्कृत का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। अब चैप्टर हमारा 14 है, ओके, चैप्टर 14 चतुर्दश पाठ है और चतुर्दश पाठ का नाम है विनायक दामोदर सावरकर। ओके, विनायक दामोदर सावरकर। तो वीडियो के साथ बने रहिए। देखिए पहला नंबर में तो शब्दार्थ है, हम लोग सेकंड नंबर से देखते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है आम अथवा न माध्यमेन उत्तरत। तो देखिए आम मतलब सही और न मतलब गलत, सही गलत के माध्यम से उत्तर देना है। ओके, तो देखिए क नंबर, विनायक सावरकर एक सिद्धस्थ लेखक आसीत। तो यह बिल्कुल सही है, आम होगा यहाँ। फिर देखिए ख नंबर, तेन सामाजिक कुरीतीनाम विरोधम न कृतम। तो ये गलत है। ओके, यहाँ पर आपको न लिखना है। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर, स प्रथम स्वतंत्रता संग्रामस्य इतिहासम अलिखत। तो यहाँ पर आम होगा, सही है। ओके, फिर देखिए घ नंबर, स द्विवारम आजीवन कारावासम यापितवान। यहाँ पर ये सही है, तो यहाँ पर आम लिखना है। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, कारावास तस्य लेखन कार्यम अवरुद्धमासीत। तो यहाँ पर सही होगा, तो इसमें आम लिखना है। इस तरीके से सेकंड नंबर कंप्लीट हुआ, इसे आप नोट कर लीजिए। अब लोग बढ़ते हैं 3 नंबर की ओर। 3 नंबर का क्वेश्चन देखिए, एक पदेन उत्तरत, एक पद में उत्तर देना है। क नंबर देखिए, क तेजस्वी योद्धा आसित, कौन तेजस्वी योद्धा था? तो इसका आंसर हो जाएगा सावरकर। ओके, सावरकर, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट ख नंबर, सावरकर महोदयस्य पितु नाम किमासीत। तो सावरकर के पिता का क्या नाम था? तो इसका आंसर हो जाएगा दामोदर। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर, स केसाम मुखरम विरोधम अकरोत। तो इसका आंसर हो जाएगा कुरीति नाम। ओके, उसने कुरीति के खिलाफ विरोध किया। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, तेन कीदृशानां वस्तूनां बहिष्कारम कृतम। तो इसका आंसर हो जाएगा वैदेशिकानाम। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, आंग्ल सर्वकारेण तस्य किम प्रत्याकर्षितम। तो इसका आंसर हो जाएगा देखिए स्नातकोपाधिम। ओके, स्नातकोपाधिम। तो इस तरीके से इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट 4 नंबर की ओर। 4 नंबर का क्वेश्चन देखिए, पूर्ण वाक्य उत्तरत, पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। देखिए क नंबर, विनायक दामोदर सावरकर कुत्र अजायत। तो इसका आंसर देखिए, विनायक दामोदर सावरकर नासिक जनपदस्य भागुर ग्रामे अजायत। फिर देखिए नेक्स्ट ख नंबर, स कथम आंग्ल सर्वकारस्य मूलम अकम्पयत।
तो इसका उत्तर देखिए, स प्रथम स्वतंत्रता संग्रामस्य इतिहासं लिखित्वा आंग्ल सर्वकारस्य मूलम अकम्प्यत। तो इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ते हैं ग नंबर की ओर। ग नंबर का क्वेश्चन देखिए, सावरकर कारागारे किम अकरोत्। तो इसका आंसर देखिए, सावरकर कारागारे देशभक्ति परकम भित्तिकाव्यम अलिखत। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, सावरकरस्य जीवन चरित्रम किमर्थम अध्येतव्यम। तो इसका आंसर देखिए, स्वतंत्रता संग्रामम अवबोधनाय सावरकर महोदयस्य जीवन चरित्रम अवश्य अध्येतव्यम। फिर देखिए नेक्स्ट अंग नंबर, सावरकर कम राजनैतिक दलम अस्थाप्यत। तो इसका आंसर देखिए, सावरकर अखिल भारतीय हिंदू महासभा इत्याख्यम राजनैतिक दलम स्थाप्यत। तो इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट फाइव नंबर की ओर। फाइव नंबर का क्वेश्चन देखिए, अधोलिखितानि पदानि अधिकृत्य प्रश्न निर्माण कुरुत। तो जो यहाँ पर शब्द लिखा हुआ है, जहाँ पर रेखांकित किया हुआ है, इस शब्द को चेंज करके यह पूरा वाक्य को प्रश्न बनाना है। यानी कि अब तक हम लोग क्वेश्चन का आंसर लिखते थे, अब आंसर का क्वेश्चन बनाना है। तो देखिए क नंबर, सावरकरस्य जीवन चरित्रम पठनीयम। तो यहाँ पर सावरकरस्य को बदलना है, तो इसका आंसर देखिए यहाँ पर सावरकर के स्थान पर कस्य लिखना है, कस्य जीवन चरित्रम पठनीयम। फिर देखिए नेक्स्ट ख नंबर, स अनेकान ग्रंथान अरचयत। तो यहाँ पर ग्रंथान में लाइन खींचा हुआ है, इसलिए ग्रंथान को चेंज करना है। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न, स अनेकान कान अरचयत, यहाँ पर कान भरना है, यानी कि कान लिखना है। देखिए फिर ग नंबर, प्रभात विपुल विपुलनकर, ओके, प्रभात विपुलनकर तस्य पुत्री आसीत। तो यहाँ पर देखिए पुत्री को बदलना है, तो देखिए इसका क्वेश्चन प्रभात विपुलनकर तस्य का आसीत। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, स सामाजिक कुरीतिनाम विरोधम अकरोत्। तो यहाँ पर सामाजिक कुरीतिनाम को चेंज करना है, तो यहाँ पर देखिए इसका क्वेश्चन इस तरीके से बनेगा, स केसाम विरोधम अकरोत्। अब देखिए अंगा नंबर, कारावासात निष्क्रम्य स राष्ट्र जीवने सक्रिय अभवत। तो यहाँ पर हम लोगों को बदलना है कारावासात को। तो यहाँ पर देखिए इसका आंसर कस्मात, ओके, कारावासात के स्थान पर कस्मात लिखना है, बाकी सेंटेंस को सेम उतार देना है। कस्मात निष्क्रम्य स राष्ट्र जीवने सक्रिय अभवत। तो इसे आप नोट कर लीजिए। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सिक्स नंबर की ओर।
सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, उदाहरणम दृष्ट्वा पद परिचयम लिखत। उदाहरण देकर पद परिचय लिखना है। ओके, यहाँ पर देखिए कुछ पद दिया हुआ है, यहाँ पर खाली स्थान है ये सब विभक्ति के लिए, और यहाँ पर वचन बताना है। ओके, यहाँ पर भी खाली स्थान है। तो देखिए यहाँ पर एक उदाहरण दिया हुआ है, यथा इतिहासे। तो इतिहासे कौन सी विभक्ति है? सप्तमी विभक्ति है, और वचन का बात करें तो एक वचन। उसी प्रकार क नंबर देखिए महाराष्ट्रस्य, तो महाराष्ट्रस्य अगर हम लोग इसकी विभक्ति का बात करें तो षष्ठी विभक्ति है, और वचन का बात करें तो एक वचन। फिर देखिए ग्रामे, ग्रामे कौन सी विभक्ति है? तो ग्रामे सप्तमी विभक्ति है और वचन एक वचन है। उसी प्रकार देखिए नेक्स्ट ग नंबर कुरीतिनाम, कुरीतिनाम षष्ठी विभक्ति है और वचन एक, वचन बहुवचन है। ओके, वचन जो है वो बहुवचन है। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर सर्वकारेण, सर्वकारेण तृतीय विभक्ति है और एक वचन है। फिर देखिए नेक्स्ट अंग कारावासात, कारावासात पंचमी विभक्ति है और वचन का बात करें तो एक वचन है। इस तरीके से हमारा सिक्स नंबर कंप्लीट हुआ। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सेवन नंबर की ओर। सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए, विशेषणम विशेष्येन स मेलनम कुरुत। तो विशेषण को विशेष्य के साथ मिलान करना है। देखिए क नंबर वैदेशिका नाम, तो वैदेशिका नाम का मिलान हो जाएगा वस्तु नाम के साथ। फिर देखिए नेक्स्ट ख नंबर सामाजिकम, सामाजिकम का मिलान हो जाएगा उत्थानम के साथ। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर प्रमुखम, प्रमुखम का मिलान उद्देश्यम के साथ। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर क्रांतिकारी, क्रांतिकारी का मिलान सावरकर के साथ। फिर देखिए नेक्स्ट प्रसृताया, प्रसृताया का मिलान करना है ख नंबर का अस्पृश्यताया के साथ। तो इस तरीके से हमारा सेवन नंबर कंप्लीट हो गया है, इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं एट नंबर की ओर। एट नंबर का क्वेश्चन देखिए, उदाहरणम दृष्ट्वा लकार परिवर्तनम कुरुत। उदाहरण देखकर लकार बदलना है। यहाँ पर देखिए लट लकार दिया हुआ है, हम लोगों को लंग लकार में बदलना है, यानी कि वर्तमान काल को भूतकाल में बदलना है। तो यहाँ पर देखिए यथा, यानी कि एक एग्जाम्पल दिया हुआ है अस्ति, अस्ति मतलब है, और इसका भूतकाल देखेंगे तो था होता है, और संस्कृत में आसित। उसी प्रकार देखिए क नंबर गच्छन्ति, गच्छन्ति का लंग लकार हो जाएगा आगच्छन। उसी प्रकार ख नंबर देखिए पश्यामि, पश्यामि का लंग लकार हो जाएगा अपश्यम। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर, ग नंबर पठसी, पठसी का लंग लकार अपठ, ओके अपठ। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर करोति, करोति का लंग लकार हो जाएगा अकरोत। फिर देखिए नेक्स्ट अंग नंबर रच्याम, रच्याम का लंग लकार हो जाएगा अरच्याम। तो इस तरीके से इसे आप नोट कर लीजिए। I hope सब समझ में आया होगा। अगर कहीं पर दिक्कत हुआ है तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें।
इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें। इसके बाद HDS TUTORIAL को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा।
अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा। Class six seven eight nine सब्जेक्ट वाइज और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।